बाहुबली के दोनों भागों के बाद प्रभास को घर घर में पहचाना जाने लगा है वे लोप्रियता के मामले में किसी भी बॉलिवोर्ट सूपरस्टार से कम नहीं है अब वे साहो नामक फिल्म कर रहे हैं जिसका इंतजार उनके फैंस बेसबरी से कर रहे हैं इस फिल्म में बड़ी मुश्खिलों के बाद श्रधा कपूर को चुना गया है श्रधा के पहले कुछ हिरोइन्स को इस फिल्म का ऑफर दिया गया था जिनमें से कैटरीना कैफ भी एक है लेकिन किसी कारण से वे ये फिल्म चाह कर भी नहीं कर पाएं कैटरीना कैफ के पास तो इस फिल्म को न करने का बड़ा ही मज़ेदार कारण है आप भले ही अकीन न करें लेकिन सूत्रों ने जो वज़ा बताई है वो हैरान कर देने वाली है कैटरीना को जब ये फिल्म उफर की गई तो उन्होंने हीरो का नाम पूछा जबाद मिला प्रभास पूरा भारत प्रभास को जानता हो लेकिन कैटरीना नहीं जानती थी उन्हें लगा कि कोई दक्षिन भारत का छोटा हीरो है लिहाजा उन्होंने फिल्म करने से इंकार कर दिया बार में जब कैटरीना को पता चला कि ये प्रभास तो बाहु बली वाला है तो उन्होंने फॉरन गलती सुधारने की कोशिश करते हुए साहो के मेकर से कहा कि वे फिल्म करने के लिए तैयार है लेकित इस बार उन्होंने मना कर दिया कैटरीना के हाथ से एक बड़ी फिल्म न झाल झाल